Chapter 7 ALGEBRAIC IDENTITIES BRAIN TEASER की एक्सरसाइज का ये ट्वेल्थ क्वेश्चन है। 2.3 मल्टीप्लाई 2.3 माइनस 0.3 मल्टीप्लाई 0.3 अपॉन 2.3 मल्टीप्लाई 2.3 माइनस 2 इंटू 2.3 इंटू 0.3 प्लस 0.3 इंटू 0.3। ये क्वेश्चन है हमारा, इसको हमने सॉल्व करना है। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको हम लेट कर लेते हैं। हमने क्या मान लिया, 2.3 को ए मान लिया और 0.3 को लेट कर लिया हमने बी। ठीक है, 2.3 को हमने लेट कर लिया ए के इक्वल है और 0.3 को हमने क्या मान लिया, बी मान लिया। ठीक है, अब क्या है भाई, ये 2.3 की जगह क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, A multiply A, A multiply A, और 0.3 की जगह बी आ जाएगा, B multiply B, B multiply B, ये क्या हो जाएगा, ए मल्टीप्लाई ए, ये, ये क्या हो जाएगा, ए, ये क्या हो जाएगा, बी, ये बी, बी। ठीक है, सारी वैल्यू हमने पुट कर दी। 2.3, 2.3 क्या हो गया, ए मल्टीप्लाई ए, और 2 मल्टीप्लाई ये ए है, ये बी है, ए इंटू बी प्लस ये बी है, ये भी बी है, बी इंटू बी। अब ए मल्टीप्लाई ए क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, और बी मल्टीप्लाई बी क्या होता है, बी स्क्वायर होता है, पता ही होगा आपको ये तो। नीचे भी ऐसे ही है, A multiply A, A square, B multiply B, B square, और two A B, two A B. अब देखो ऊपर देखो, A square minus B square, A square minus B square आपको पता है किसके इक्वल होता है, क्या आइडेंटिटी है, A plus B into A minus B. तो इसकी जगह हमने लिख दिया ए प्लस बी, ये कुछ नहीं है, A plus B into A minus B, और नीचे क्या है, A square plus B square minus two A B, A square plus B square minus two A B, ये किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो इस सारे की जगह हमने लिख दिया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, अब होल स्क्वायर है तो इसको हम दो बार देखो, ऊपर तो वही आ गया A plus B A minus B, और ये होल स्क्वायर है तो इसको हम दो बार लिख सकते हैं, दो बार मल्टीप्लाई कर दी इसकी, A minus B into A minus B. अब ए माइनस बी से ए माइनस बी हो गया कैंसल, क्या बचा हमारे पास, A plus B by A minus B, A plus B और ए माइनस बी नीचे बच गया हमारे पास, A plus B upon A minus B. अब ए की वैल्यू और बी की वैल्यू दोबारा से पुट कर दो। ए की वैल्यू हमने क्या मानी थी, 2.3, और बी की वैल्यू क्या थी, 0.3। तो ए की जगह आ जाएगा 2.3 और बी की जगह आ जाएगा 0.3। ऐसे ही नीचे ए की जगह 2.3 और बी की जगह 0.3। 2.3 और 0.3 को जब हम ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 2.6। इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो 2.6 और ज़ीरो, 2.3 में से 0.3 माइनस करेंगे तो बचेगा हमारे पास 2। अब 2.6 को 2 से कर दो डिवाइड, 2 क्योंकि नीचे है, 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास बचेगा 1.3 और यही हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, इजी क्वेश्चन था, बस एक ही स्टेप था जो हमने शुरू में माना था, लेट किया था 2.3 को ए और 0.3 को बी। इसको देख लेना अच्छे से, फिर कॉपी पे करना, प्रैक्टिस करना इसकी। 13 क्वेश्चन है इसका, ये भी इजी है। Three x minus four y equal to ten ये गिवन है, और x y equal to minus one, ये सारा ये और ये हमें गिवन है। और फाइंड द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू हमने निकालनी है nine x square plus sixteen y square, ये दोनों हमें गिवन है और इसकी वैल्यू हमने निकालनी है। तो जो गिवन है वो ले लो, three x minus four y equal to ten, ये ले लिया हमने, three x minus four y equal to ten. ये भी बस एक स्टेप से हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि देखो 3 का स्क्वायर होएगा तो 9 आ जाएगा, नाइन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, और 4 का होएगा तो सिक्सटीन वाई स्क्वायर, इसलिए हमने दोनों तरफ क्या कर दी, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दी, इधर भी स्क्वायर कर दिया इधर भी। तो 10 का स्क्वायर तो क्या होता है, 100 होता है, तो सीधा लिख दिया हमने। अब ये क्या हो गया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए क्या है थ्री एक्स है और बी क्या है फोर एक्स है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B, यानी कि थ्री एक्स का whole square plus four y का whole square minus two A B. अब 3 का स्क्वायर तो 9 होता है, एक्स का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर होता है, 4 का स्क्वायर 16 होता है और वाई का स्क्वायर तो वाई का स्क्वायर। तो यही हमें आंसर चाहिए था, इसको तो छेड़ेंगे नहीं, इसको यहीं रहने देंगे। देखो यही आंसर चाहिए था ना, ठीक है। अब इधर क्या बचा, two multiply three multiply four, two multiply three multiply four क्या होता है, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, और एक्स वाई की जगह एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है, इक्वल टू हंड्रेड। अब ये तो हमें चाहिए नहीं, ठीक है, एक्स वाई में तो चाहिए नहीं बात। अब एक्स वाई की भी वैल्यू इसने दे रखी है, एक्स वाई की वैल्यू क्या दे रखी है, अब क्या करेंगे हम, पुट करेंगे, put x y equal to minus one, इस एक्स वाई की जगह क्या रख देंगे हम, माइनस वन पुट कर देंगे, क्योंकि हमें गिवन है ये, ठीक है, क्वेश्चन में गिवन है एक्स वाई की वैल्यू क्या है, माइनस वन है, तो इस एक्स वाई की जगह हम क्या पुट कर देंगे, माइनस वन। तो twenty four multiply minus one, minus minus की मल्टीप्लाई आपको पता क्या होती है, प्लस होती है, प्लस का 24 आ गया, 24 इधर प्लस कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या कर देगा, माइनस 24 उधर जाके माइनस हो गया, 100 में से 100 माइनस 24 बचा हमारे पास, तो 100 में से 24 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 76। तो क्या वैल्यू आ गई हमारी, इसी की वैल्यू हमने निकालनी थी, nine x square plus sixteen y square equal to seventy six, ठीक है। इस क्वेश्चन को ध्यान से करना, ध्यान से देखना, कॉपी पे जरूर करना।
अब क्वेश्चन नंबर 14 है, <clears throat> five x minus two y equal to seven and x y equal to two, ये गिवन है हमें और ये भी गिवन है। फाइंड द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू हमने निकालनी है। देखो इसको अब कैसे करेंगे, सेम वैसे ही है जैसे पिछला क्वेश्चन था, थोड़ा सा फर्क है इसमें बस। Five x minus two y equal to seven ये हमें गिवन है। क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, इधर भी और इधर भी, ठीक है, इधर स्क्वायर कर दिया, इधर भी। सेवन का स्क्वायर तो क्या होता है, फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन लिख दिया। अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square minus b square, a square plus b square minus two a b होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। और ए क्या है यहाँ पे, ए है फाइव एक्स और बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, टू वाई। तो ये आइडेंटिटी लग गई, ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b. तो फाइव का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव, एक्स का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, वाई का वाई का स्क्वायर ही होएगा। अब फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, ट्वेंटी और एक्स वाई था, twenty x y equal to forty nine, ठीक है। अब ये एक्स वाई है, एक्स वाई की वैल्यू भी हमें दी हुई है कितनी, टू दी हुई है। नाउ यहाँ पे लिखेंगे now put x y equal to two, x y की जगह हम टू पुट कर देंगे तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा टू, एक्स वाई की वैल्यू टू है इसलिए ट्वेंटी मल्टी, टू को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा माइनस का फोर्टी, ठीक है। अब इसको तो रहने दो यहीं सारे को, माइनस फोर्टी है उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, क्योंकि माइनस है इक्वल के जब उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, प्लस फोर्टी हो गया तो हमारे पास आया forty nine plus forty, forty nine में फोर्टी ऐड करेंगे हमारे पास आया एटी नाइन। तो हमारे पास क्या आ गया twenty five x square plus four y square equal to eighty nine. ये हमारे पास आधा क्वेश्चन हो गया, इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई। अब इस वैल्यू का हम यूज करेंगे आगे, ठीक है। हमने वैल्यू किसकी निकालनी है, five x plus two y का होल स्क्वायर, ठीक है। आप लिख लो इसको five x plus two y का होल स्क्वायर लिख लिया। अब आपको पता है ये ए है ये बी है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b होता है। इसी की वैल्यू निकालनी थी, ये इसी की वैल्यू निकल रही है इस साइड में, राइट हैंड साइड में। ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकालना था, a square plus b square plus two a b. Five का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव, वाई का स्क्वायर वाई का स्क्वायर होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है और वाई का स्क्वायर वाई का स्क्वायर, टू फाइव जो टेन, टेन ट्वेंटी एक्स वाई आ जाएगा, ये ट्वेंटी क्या आ जाएगा ट्वेंटी एक्स वाई। अब क्या है देखो इसकी वैल्यू हमने अभी अभी निकाल ली है, क्या है इसकी वैल्यू तो eighty nine, twenty five y square plus four y square किसके इक्वल है, ठीक है एटी नाइन के। तो क्या कर देंगे हम put Twenty five x square plus y square four y square equal to eighty nine और एक्स वाई की वैल्यू आपको क्या पता है? एक्स वाई की वैल्यू क्या है? टू है। ये भी क्या था? गिवन था। ठीक है तो इसकी जगह रख दिया हमने 89 और इसकी जगह 20 मल्टीप्लाई एक्स वाई की जगह क्या रख दिया? 2 ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू गिवन थी हमें 2 थी इसकी वैल्यू। 20 टू जा फोर्टी और 89 और 40 को जब हमने ऐड किया 89 और 40 को जब हमने ऐड किया तो कितना आया? 129 ये हमारा क्या आ गया? आंसर आ गया। ठीक है तो इस क्वेश्चन को आप एक दो बार देखना और कॉपी पे जरूर करना, तभी आपको ये क्वेश्चन आएगा। है बिल्कुल आसान, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब लास्ट क्वेश्चन है वर्कशीट का, question number 15। If a plus one by a equal to seventeen by four, ये वैल्यू हमें दी हुई है। Find the value of a minus one by, इसकी वैल्यू हमने निकालनी है। ठीक है, ये क्वेश्चन जरा ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो हमें गिवन क्या है, a plus one by a equal to seventeen by four. ठीक है, तो इसके स्टेप नोट करने करते रहना। पहला स्टेप क्या है, कैसे करना है इसको, दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दो, दोनों तरफ स्क्वेयरिंग करनी, on squaring both sides, both side squaring कर दी, इधर भी इधर भी। तो ये क्या बन गया, ए प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b आ जाएगा इधर, a square plus b square plus two a b equal to, जब इसका स्क्वायर करेंगे सेवनटीन का स्क्वायर करेंगे वन टू एटी नाइन आ जाएगा, सेवनटीन मल्टीप्लाई सेवनटीन क्या होता है टू एटी नाइन, और फोर का स्क्वायर करेंगे आ जाएगा सिक्सटीन। तो इधर आ गया two eighty nine by sixteen और इधर आया a square plus b square plus two a b, a से आंसर हो गया ए, इधर रह गया टू, टू इधर प्लस हो रहा है उधर जाके हो जाएगा माइनस टू को इधर उधर ले गए हम, माइनस हो गया टू, टू के नीचे हमने वन लगा दिया क्योंकि ये फ्रैक्शन में था, इसको भी हमने वन लगा के अब क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। इस, इस चीज़ का क्या लेंगे हम, एलसीएम लेंगे। सिक्सटीन और वन का एलसीएम सिक्सटीन आएगा, तो इधर आएगा टू एटी नाइन और इधर आ जाएगा सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, टू एटी नाइन में से थर्टी टू माइनस करेंगे, हमारे पास बचेगा two fifty seven by sixteen. तो कि क्या वैल्यू आ गई, a square plus one by a square की वैल्यू आ गई टू फिफ्टी सेवन बाई सिक्सटीन। अब क्या करेंगे, हमने तो क्या करनी है value, a minus one by a की वैल्यू चाहिए, तो अब क्या करेंगे, माइनस की वैल्यू चाहिए, इसलिए दोनों तरफ क्या सब्ट्रैक्ट कर देंगे, माइनस टू सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो subtracting two on both sides, इसमें क्या कर देंगे, दोनों तरफ टू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, इधर भी टू सब्ट्रैक्ट कर दिया और इधर भी, ठीक है, इस टू के नीचे हम वन लगा सकते हैं। अब अब ये देखो पहले क्वेश्चन करे थे ऐसे ऐसे, हमने क्या कर दिया, ए की मल्टीप्लाई कर दी टू के साथ और वन बाय ए की भी मल्टीप्लाई कर दी। ऐसा करने से कुछ फर्क नहीं पड़ा। ऐसा क्यों किया हमने, फॉर्मूला बनाने के लिए, आइडेंटिटी बनाने के लिए, a square plus b square minus two a B. किसका फार्मूला होता है? ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और ए की वैल्यू क्या है? ए ही है, और बी की वैल्यू क्या है? One by A. A square plus B square minus two A B का फॉर्मूला क्या होता है? ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और इधर जब इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम आ गया 16 और 257 और 16 टू जा 32 माइनस होएगा तो क्या बचेगा? टू फिफ्टी सेवन में से 32 माइनस करेंगे तो two fif-, two twenty five by sixteen. अब इधर तो क्या है? स्क्वायर है, हमें तो वैल्यू किसकी चाहिए? A minus one by A की वैल्यू चाहिए, हमारा आंसर आने वाला है। यानी कि इस स्क्वायर को हमने हटाना है, और जब भी मैंने आपको बताया था स्क्वायर को हटाना हो तो दोनों तरफ क्या ले लेंगे? स्क्वायर रूट ले लेंगे। इधर भी स्क्वायर रूट ले लिया और इधर भी स्क्वायर से स्क्वायर रूट हो गया कैंसिल, इधर बचा A minus one by A और 225 का स्क्वायर रूट क्या होता है? 15 होता है, और 16 का स्क्वायर रूट क्या होता है? 4 होता है। ये आप निकाल सकते हो, आपको पता होगा। तो a minus one by A की वैल्यू क्या आ गई? फिफ्टीन बाई फोर। तो ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। आपने ये क्वेश्चन कम से कम 2-3 बार तो कॉपी पे करने ही है, और वीडियो को आप देखना चाहें एक बार देखो, दो बार देखो, जब तक आपको समझ ना आए। आपने इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।